गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, ओनलाइन लर्निंग स्टैनो चैनल में आप सभी का स्वागत है असी शब्द प्रती मिनट की गती से संपात के डिक्टेशन स्टार्ट यहे छिपा नहीं है कि उत्तर परदेश में कोरोना के संक्रमन से स्थिती बदतर हो चुकी है बेलगाम होते संक्रमन के बीच मरते लोग और इलाज के मौर्चे पर अस्पतालो से लेकर समूची स्वास्ते ववस्ता की दूरदर्शा यहे बताने के लिए काफी है कि राज्य में सरकार महमारी से लड़ाई के मौर्चे पर बुरी तरह नाकाम है दूसरी और सरकार महज दावो के सहारे यहे दिखाने की कोशिश में लगी है कि वह कोरोना के खिलाफ कारगर लड़ाई लड़ रही है जबकी जमीन पर दशा यहे है कि शहरों में तबहाई मचाने के बाद कोरोना विशानू अब राज्य के गावों का रुख कर चुका है और वहां से भी संकर्मन फैलने की खबरे आने लगी है आखिर इस स्थिती की जिम्मेदारी किस पर आती है अफसोसनाक यहे है कि अगर कोई वेक्ती सरकार की लापरवाही और उदासिंता की वजह से पैदा दुरदरशा पर सवाल उठाता है तो उसकी आवाज को या तो दबाने की कोशिश की जाती है या फिर वह खुद ही कुछ बोलने से पहले सहम जाता है ना केवल विपक्ष बलकी राज्ये में सत्ताधारी पार्टी के नेता भी अब यहे कहने की हालत में आ गए है कि अगर वे कुछ बोलेंगे तो उनके खिलाफ कारवाई हो सकती है गोर तलब है की उत्तरपरदेश में सीतापुर से भाजपा विधायक राकेश राठोर से ट्रामा केंद्र को लेकर जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने आशंका जताई कि अगर मैं ज्यादा बोलूँगा तो राजद्रोह का मुकदमा लगा दिया जाएगा इससे पहले उन्होंने साफ तोर पर राजजिये में कोविड उन्निस के चलते उपजे हालात से निपटने के तोर तरीकों पर आसंतोश जताया अगर किसी जन प्रती नीधी को यह कहने की नोबत आ गई है कि विधायक के लिए अपनी बात सरकार से कहना आसान नहीं रह गया है तो समझा जा सकता है कि आम लोग इस मसले पर क्या कर सकते हैं विधायक के कुछ बोलने पर राजद्रोह का मुकदमा होने की आशंका में थोड़ी भी सच्चाई है तो यह पूछने की जरूरत है कि राजद्रे में लोग तंत्र की हकीकत क्या है ज्यादा दिन नहीं हुए है जब राजद्रे के अस्पतालों में आववस्ता और ओक्सीजन की कमी से लोगों की जान जा रही थी और जब लोगों ने सोशल मीडिया के जरिये दूसरों से ओक्सीजन और अन्ने मदद मांगना शुरू कर दिया तब भी सरकार ने कानूनी कारवाई की धमकी देकर उन आवाजों को दबाने की कोशिश की थी सवाल है कि अपने कामकाज की शैली में बदलाव और दुरदर्शा में पहुच चुकी स्वास्तिय सुविधाओं में सुधार करने या ववस्थागत ठोस पहल कदमी करने के बजाए सरकार को इस बात से परेशानी क्यों हो रही है कि कोई वेक्ती या जनप्रतिनीदी उसे आइना दिखा कर हालात में सुधार की मांग कर रहा है क्या यहे नागरिकों और जनप्रतिनीदियों का लोकतांत्रिक अधिकार नहीं है विडंबना यहे है कि एक और सरकार के रुख से डरे हुए लोग चुप रहना चुन रहे हैं दूसरी और इलहाबाद हाई कोट ने प्रदेश के छोटे शहरों कस्बों और ग्रामिन इलाकों में संक्रमन तेजी से बढ़ने और मरीजों के इलाज में हो रही लापरवाही पर तीखी टिपनी की है कि राज्य की स्वास्थिये ववस्था रामभरों से चल रही है आम लोगों के सच बोलने से परेशान सरकार अदालत की इस टिपनी पर क्या जवाब देगी जरूरत इस बात की है कि महामारी की वजहा से उपजे इस संकट के दोर में सरकार सच का आइना दिखाने वाले लोगों की बातों पर गोल करके कमियों को दुरुस्त करने के लिए ठोस कदम उठाए वरना सच को अगर एक कोने में दबाया जाएगा तो वह किसी और कोने से उभर कर बहर आ जाएगा अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको जल से जल मिल सकते हैं धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में कर दया है